नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार_बोर्ड_मैट्रिक_परीक्षा के लिए सामाजिक विज्ञान का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न। दोस्तों यह सभी प्रश्न 2023 में पूछे गए हैं, यानी कि 2023 का ही क्वेश्चन पेपर है, उसका हम आंसर करा रहे हैं। कुछ इंपॉर्टेंट यानी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को लेकर के। तो देखिए पहला प्रश्न है, प्रत्यक्ष रूप से मानवीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करने वाली वस्तुएं हैं। प्रत्यक्ष रूप से मानवीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करने वाली वस्तुएं हैं। आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है, उपभोग वस्तुएं, यानी कि जिस जिस वस्तु का हम लोग उपभोग करते हैं, जैसे कपड़ा कपड़ा पहनने के बाद कुछ संतुष्ट होते हैं, खाना खाने के बाद संतुष्ट होते हैं, मकान घर लेने के बाद, यानी कि उपभोग जो हम लोग करते हैं उस वस्तु से क्या होते हैं, हम लोग संतुष्ट होते हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षक का कार्य क्या कहलाता है? शिक्षक का कार्य क्या कहलाता है? आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही है, मानसिक श्रम। श्रम यानी कि परिश्रम करना, मेहनत करना, जैसे श्रमिक मतलब मजदूर भी होता है, तो मानसिक श्रम यानी कि परिश्रम करना, मस्तिष्क को परिश्रम कराता है। और बी सही है। अगला प्रश्न है, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले का है? घनत्व यानी कि दोस्तों जगह कम आदमी ज्यादा, उसे घनत्व कहते हैं। तो बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस जिले का है? तो पटना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही है, इसमें पटना दिया गया है। अगला प्रश्न है, विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा है जीरो डिग्री अक्षांश या जीरो डिग्री देशांतर? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, जीरो डिग्री अक्षांश विषुवत रेखा है। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान की राजधानी है, पाकिस्तान की राजधानी है, तो आप सभी जानते हैं इस्लामाबाद पाकिस्तान की राजधानी है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा है लेकिन पढ़ रहे हैं तो आप समझ जाइएगा। किस नदी पर धुआंधार प्रपात स्थित है? किस नदी पर धुआंधार प्रपात स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, Narmada, Narmada option number A सही है। अगला प्रश्न है, किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? किस नदी को दक्षिण की गंगा कहा जाता है? आपके सामने ऑप्शन दिया गया है, अगर आप पहले से जान रहे हैं तो उत्तर कमेंट में जरूर दीजिए। तो कावेरी, कावेरी अम्मा कहते हैं दक्षिण के वासी, यानी कि दक्षिण के आदमी सब जो भी है वहाँ कावेरी अम्मा भी कहा जाता है। इसलिए ये बहुत धार्मिक, यानी कि कावेरी नदी के किनारे बहुत सारा धार्मिक स्थल है, इसलिए इसे गंगा कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भरतपुर पक्षी विहार कहाँ स्थित है? भरतपुर पक्षी विहार कहाँ स्थित है? राजस्थान में। ऑप्शन नंबर सी सही है, राजस्थान। अगला प्रश्न है, निम्न राज्यों में से किसकी सीमा बांग्लादेश को नहीं छूती है? निम्न राज्यों में से किसकी सीमा बांग्लादेश को नहीं छूती है? निम्न मतलब नीचे दिया गया है, तो इनमें से कौन राज्य है जो बांग्लादेश को नहीं छूती है? तो हो जाएगा आपका नागालैंड। ऑप्शन नंबर सी सही है, नागालैंड, और बाकी इधर छूती है। अगला प्रश्न है, प्रत्येक वर्ष किस दिन को संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यह बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आप सभी जानते हैं 24 अक्टूबर को। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से संसार का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? निम्न में से संसार का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? Option A Kanchenjunga, option B Nanda Devi, option C Godwin Austen, option D Mount Everest. तो इस प्रश्न का उत्तर आप सभी बिल्कुल सही सोचे थे, माउंट एवरेस्ट संसार का यानी कि विश्व का सबसे ऊंचा शिखर है माउंट एवरेस्ट। अगला प्रश्न है, सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात क्या है? सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंगानुपात क्या है? तो 2011 के अनुसार लिंगानुपात जो है, यानी कि लिंगानुपात क्या होता है, 1000 पुरुष पर 940 इसमें ऑप्शन आ जाएगा, और वैसे 943 है, 1000 पुरुष पर 943 महिलाएं हैं, 943 महिलाएं हैं 1000 पुरुष पर, लिंगानुपात यही है। ये 2011 की जनगणना के अनुसार है। अगला प्रश्न है, अगस्तो पिनोशे किस देश के का तानाशाह था? तो चिली, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चिली का था। अगला प्रश्न है, भूदान आंदोलन किनके नेतृत्व में चलाया गया? भूदान आंदोलन किनके नेतृत्व में चलाया गया? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, आचार्य विनोबा भावे, विनोबा भावे के द्वारा भूदान आंदोलन चलाया गया था। अगला प्रश्न है, हिटलर का जन्म कहाँ हुआ था? हिटलर का जन्म कहाँ हुआ था? ऑस्ट्रिया, ऑप्शन नंबर बी सही है, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न, पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? ऑप्शन ए सैनिक रखने के लिए, ऑप्शन बी अस्त्र शस्त्र रखने के लिए, ऑप्शन सी अनाज रखने के लिए, ऑप्शन डी पूजा करने के लिए। अगर आप पहले से जान रहे हैं तो कमेंट में उत्तर जरूर बताएं। तो इस प्रश्न का उत्तर अगर आप सी सोचे थे तो बिल्कुल सही सोचे हैं, अनाज रखने के लिए पटना में गोलघर बनाए थे। अगला प्रश्न है, गोलघर का निर्माण कब हुआ? गोलघर का निर्माण कब हुआ? आपके सामने ऑप्शन है। अगर आप ऑप्शन सी सोच रहे थे बिल्कुल सही सोचे हैं, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में पटना में गोलघर का निर्माण हुआ था, सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। अगला प्रश्न है, गोलघर कहाँ है? तो पटना में है, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, सबसे बड़ा पशु मेला का आयोजन किया जाता है? सबसे बड़ा पशु मेला का आयोजन किया जाता है ऑप्शन ए सोनपुर में, ऑप्शन बी हाजीपुर में, ऑप्शन सी बक्सर में, ऑप्शन डी भागलपुर में। तो बताइए सबसे बड़ा पशु का मेला कहाँ लगता है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, सोनपुर में लगता है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा पशुओं का मेला कहाँ लगता है? सोनपुर बिहार में। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सा जलप्रपात नवादा जिले में अवस्थित है? तो आपके सामने ऑप्शन है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। दोस्तों अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न आपको हूबहू बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा सामाजिक विज्ञान में मिलेंगे। तो अगला प्रश्न है आपका, तो इस प्रश्न को अभी आप तुरंत समझे हैं, जाने हैं कि कहाँ है। तो अगला प्रश्न पे हम चलते हैं। प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक काजू उत्पादक राज्य है। भारत का सर्वाधिक काजू उत्पादक राज्य कौन सा है? Option A Tamil Nadu, option B Karnataka, option C Andhra Pradesh, option D Kerala. तो सबसे ज़्यादा काजू का उत्पादन होता है केरल में। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, भारत के किस क्षेत्र में गरम मसालों की खेती की जाती है? भारत के किस क्षेत्र में गरम मसालों की खेती की जाती है? ऑप्शन ए उत्तरी क्षेत्र में, ऑप्शन बी पश्चिमी क्षेत्र में, ऑप्शन सी दक्षिणी क्षेत्र में, ऑप्शन डी पूर्वी क्षेत्र में। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, दक्षिणी क्षेत्र में गरम मसालों की खेती की जाती है। अगला प्रश्न है, भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है? भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, केरल को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, इनमें कौन सी फसल रेशेदार है? इनमें कौन सी फसल रेशेदार है? दोस्तों यह सभी प्रश्न बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो से आपको दो तीन चार प्रश्न मिल सकता है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें और सही प्रश्न को अच्छे से याद रखें। बहुत ही आसान प्रश्न है, अच्छा से याद रह जाएगा आपको। तो इनमें कौन सी फसल रेशेदार है? तो jute, jute option number A सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है? इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, गन्ना, गन्ना रेशेदार फसल नहीं है। अगला प्रश्न है, कपास निम्न में से कौन सी फसल है? कपास कौन सी फसल है? खरीफ, रबी, जयद या इनमें से कोई नहीं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका कपास जो है कि खरीफ फसल है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, जयद फसल का उत्पादन किस मौसम में होता है? जयद फसल में आ जाता है आपका तरबूजा, ककड़ी, बुखारी, खीरा, यानी कि फल फ्रूट, फल वगैरह में जितने भी आप सभी नाम सुने ये सभी कब खाते हैं? गर्मी में। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जयद फसल का उत्पादन किस मौसम में होता है? गर्मी में होता है। जयद फसल होता है तरबूजा, ककड़ी, बुखारी, खीरा, ये सभी जो है आपका गर्मी में होता है और गर्मी में ही खाते हैं। तो जयद फसल कब होता है? गर्मी में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में खरीफ फसल कौन है? निम्नलिखित में खरीफ फसल कौन है? तो चावल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही है, चावल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन रबी फसल है? रबी फसल है तो रबी मतलब रजाई के अंदर में जब आप रहते हैं तो उस समय कौन सा मौसम रहता है? ठंडी का। तो ठंडी में आपका चना, मसूर यानी कि जितने भी दलहन होता है वह रबी में होता है, रबी फसल कहलाते हैं, क्योंकि ठंडी में कुहासा गिरता है और सभी छोटे-छोटे पौधे होते हैं। चना का पौधा देखे होंगे आप, खेसारी का मतलब खेसारी का भी पौधा देखे होंगे, खेसारी जो लत होता है मतलब दाल में बहुत सारा होता है ना, मटर हो गया, चना हो गया, कलाई हो गया, ये सभी आप लोग जानते होंगे। तो ये सभी रबी फसल होते हैं। दलहन जितना होता है लगभग में रबी फसल ही होते हैं। तो चना आपका रबी फसल में आ जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से खरीफ की फसल कौन है? निम्न में से खरीफ की फसल कौन है? खरीफ, तो खरीफ आप जानते हैं कि चावल होता है, कपास भी होता है, इसी वीडियो में पढ़े तो इसमें मक्का भी हो जाएगा। इनमें सभी ऑप्शन नंबर डी सही है। खरीफ फसल इनमें सभी चावल, मक्का, कपास खरीफ फसल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन रबी फसल है? रबी फसल है, निम्नलिखित में से कौन रबी फसल है? तो गेहूं भी आपका रबी फसल है क्योंकि ठंडी के मौसम में ही होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन रोपण फसल नहीं है? रोपण यानी कि रोपा जाता है उसको, तो धान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल है, यानी कि भारत में सबसे ज्यादा खाने वाला फसल है तो क्या है? धान, यानी कि चावल को हम लोग ज्यादा खाते हैं, चावल, धान हो जाएगा। चावल है, चावल है क्या है? खरीफ फसल है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, खरीफ फसल है। तो दोस्तों अगर आप वीडियो को देखते हुए, प्रश्न को समझते हुए, प्रश्न का उत्तर याद रखते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं तो अपने दोस्तों में शेयर करें। और हाँ, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हम यहाँ पर सभी विषय का बहुत ही बहुत व्याख्या के यानी बहुत ही अच्छे से समझाने का आप सभी को प्रयास करते हैं, ताकि आप सभी बिहार बोर्ड में अधिक से अधिक नंबर लाएं और अपने परिवार में नाम अच्छा से रोशन करें। आपसे छोटा जो है वह भी आपके जैसा करना चाहे तो आप अच्छा से अच्छा काम करिए। धन्यवाद।